नमस्कार दोस्तों मैं विपाक्षिक अश्यप आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे विशय के बारे में जो मेरे दिल के बहुत करीब है आज हम बात करने वाले हैं एंजल्स के बारे में यह एंजल्स होते क्या हैं कहा होते हैं हम इनके साथ कैसे कनेक्ट कर सकते हैं और यह हमें कैसे मदद करेंगे हमारे लाइफ मे एंजल्स वो divine powers होते हैं जो बच्पन से ही जनम से ही हमारे साथ होते हैं हर मोर पे हमारी मदद करना चाहते है बस हमें ये पता होना चाहिए कि हम एंजल्स के साथ connect कैसे हो और हम उनको बुलाए कैसे सो इसी के बारे में जानकारी देते हुए आज हम बात करेंगे Archangel Chamill के बारे में Archangel Chamill को माना जाता है कि वो unconditional love का angel है वो लोगों में प्यार बढ़ाते है, प्यार बातते है Harmony create करते है सो आज हम उनके बारे में धोड़ा बात करेंगे आर्क एंजल चैमुल देखने में उनके पिंक विंग्स होते हैं क्योंकि वो अनकंडिशनल लफ के एंजल है इसलिए उनके हार चक्रा के पास हमेशा एक फ्लावर ब्लूमिंग होते है वो हमें मदद करते हैं जब हमारी कुछ प्रॉब्लम्स होती है जिसे रिलेशन्शिप इ अर्क एंजल चैमुल के मदद से हम उन मदवेदों को दूर कर सकते हैं एक प्यार वाला रिश्टा बना सकते हैं ताकि हर चीज हमारी लाइफ में अच्छे से स्मूध तरीके से चले ना की relationship में Archangel Samuel हमें इसमें भी मदद करते है कुछ ऐसे professions है जहाँ पे Archangel Samuel हमारी मदद करते है जैसे beautician, जैसे relationship counseling हो गया इन सारे professions में Archangel Samuel हमें बहुत मदद करते है अब अगर हम Archangel Shemuel के बारे में बात करेंगे, करते हैं हम जानतों गए कि Archangel Shemuel हमें मदद करते हैं Relationships में, Unconditional Love में पर हम उनके साथ Connect कैसे करें Archangel के साथ Connect करना बहुत आसान है क्योंकि वो हमारे आसपास ही होते है जनम से ही हमारे साथ होते है हमारे मदद के लिए ही होते है बस उनको बुलाना होता है उनके कुछ फेवरिट चीजे होती है जिनके थ्रों हम उनके साथ आसानी से Connect कर सकते है जैसे क्योंकि Divine Powers नेचर का हिस्सा है इसलिए हम कुछ नेचरल सीजों से उनके साथ Connect कर सकते है जैसे यह है Rose Quads एक ऐसा क्रिस्टल जिसको Relationship Healing में ही यूज किया जाता है और यह एक ऐसी क्रिस्टल है जो Archangel Chamel के साथ जुरे हुए है इनके साथ इस क्रिस्टल के मदद से हम उनके साथ बहुत अच्छे से Connect कर सकते है इसके Various Forms आते हैं जैसे यह Raw Form हो गया जो एकदम Natural Form है इसके Pyramid Forms भी आते हैं जैसे यह हो गया अगर आप Archangel Chamel को हमेशा अपने साथ Connected रखना चाते हैं और अपने पास चाते हैं Rose Quads के ही Bracelets आते हैं वो Bracelets कुछ इस तरीके से आते हैं जो आप हमेशा पहन सकते हो जब भी भी आप इसको Touch करेंगे Connect करेंगे और Archangel Chamel को बुलाएंगे वो आपके मदद के लिए आजाएंगे उसके इलावा Archangel Chamel के कुछ Meditations होते हैं अगर आपको बहुत Strong Connection बनाना है उनके साथ उन Meditation के दोरान आप Archangel Chamel के लिए Candles जला सकते हैं जो Pink Color, Yellow Color में आते हैं लेवेंडर का जो Smell है वो उनको बहुत पसंद है उनको एट्रैक करते हैं जैसे हम भगवान के सामने दिया अगर बत्ती जलाते हैं वैसे ही Angels के लिए इन Essential Oils का यूज होता है उनकी Fregnance उनको बहुत एट्रैक करती है उनको पसंद है Candles के द्वारा भी वो एट्रैक होते है So Archangels के Meditation के दौरान हम Angels के लिए उनकी पूजा के लिए कुछ Candles जलाते हैं कुछ Fregnance का इस्तमाल करते हैं ताकि उनको एट्रैक कर सके जैसे हम मूर्टियों की पूजा करते हैं वैसे ही Archangels भी Crystals में आते हैं तो उनकी जब भी हम Angels के साथ Connect होते हैं उनसे मदद लेते हैं हमारी जिन्दगी को खुबसूरत करने के लिए उनसे मदद लेते हैं हमेशा gratitude की भावना रखिए Thank you Angels बोलिए और हमेशा उनके साथ जोरी रहिए आपकी जिन्दगी बहुत खुबसूरत हो जाएगी Thank you Angels